Hello everyone, I am Shubham, welcome to my channel BringsBrain. तो भाई आपने बोला कि मुझे डॉक्यूमेंट को लेकर के बहुत डाउट आ रहा है, किसका सिग्नेचर चाहिए, फॉर्मेट क्या होना चाहिए अलग अलग तरह के सर्टिफिकेट का। तो आपके जितने भी डाउट आ रहे थे मैंने सारा डाउट को उठाया और एक वीडियो में उसे आंसर कर दिया। फिर आपने बोला भैया काउंसलिंग का प्रोसेस का तो वीडियो मैंने कई देख रखा है, लेकिन मेरा डाउट जो आ रहा वो आप बताइए। तो आपने जो जो डाउट कमेंट किया मैंने उस पर भी वीडियो बना दिया। तो अब आप बताइए, आपने वीडियोज़ को शेयर किया, चैनल को सब्सक्राइब किया?
नहीं। नहीं।
तो करना। परेशान हो गए हम लोग ढाई साल से, ये भी परेशान हो गए, हम भी परेशान हो गए, करो फिर।
तो देखिए अब केजरीवाल जी बोल दिए, अभी का अभी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और इस वीडियो में हम आप लोग के जो भी mock seat allocation को लेकर के डाउट आ रहे थे, किन्हीं का कहना यह था कि मुझे जो सीट मिल रहा है अभी मॉक राउंड में, वो क्या राउंड वन का सीट बता रहा है या राउंड सिक्स का सीट बता रहा है। किन्हीं को ऐसा हुआ है कि राउंड वन में कुछ नहीं मिला, राउंड टू में मिला, किन्हीं को हुआ कि दोनों में अलग अलग कॉलेज मिला, किन्हीं को ऐसा भी होंगे दोनों में से भी कुछ नहीं मिला होगा। तो ये सब अलग अलग जो केसेस सबके साथ हुआ है उससे वो एक्चुअल josaa के राउंड में क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्या प्रिडिक्शन उनका रह सकता है, तो इन सारी बातों को मैं समझाऊंगा वीडियो में। तो आइए अब देख लेते हैं mock seat allocation पे कि इसका बेसिक प्रोसेस क्या है इसके एलोकेशन का। तो ऐसे अगर आप स्पेसिफिकली mock seat allocation का ढूंढिएगा क्या प्रोसेस रहता है तो आपको कहीं नहीं मिलेगा लिखा हुआ। पर हाँ, हमने josaa का जान रहे हैं कि हाँ भाई किस ऑर्डर में वो सीट एलोकेट करता है अलग अलग राउंड में। तो ये कॉमन सेंस का बात है कि जो josaa में होता है वही यहाँ पर mock seat allocation में भी होगा। कोई अलग से और कौन सा एल्गोरिथम आ जाएगा ऐसे ही कुछ भी उटपटांग। जो नेचुरल प्रोसेस आपका josaa में होता है वही यहाँ पर भी आपका होता होगा। जैसे मान लेते हैं किसी भी डेट को आपका mock seat allocation का रिजल्ट आने वाला है, मान लेते हैं ट्वेंटी फोर्थ को आपका रिजल्ट आने वाला है mock seat allocation का, उस डेट से पहले कई बच्चे रजिस्ट्रेशन किए होंगे, Choice filling किए होंगे, तो उस डेट तक में जैसे josaa का राउंड वन हो गया तो क्या होता है राउंड वन तक का देखा जाता है। उस तरह mock seat allocation में राउंड वन हो या टू हो, जो भी डेट है उसके पहले तक जो जो बच्चे चॉइस फिल कर चुके हैं, अपना रजिस्ट्रेशन करके Choice filling कर चुके हैं, उनका जो जो प्रेफरेंस सेट है उनमें से देखा जाता है कि आपके रैंक के अकॉर्डिंग क्या क्या सीट मिल रहा है। अभी तक जितने बच्चे ने Choice filling किया है जिस भी ऑर्डर में, उस पूरे ऑर्डर के हिसाब से आपके रैंक के हिसाब से आपको क्या सीट मिल रहा है उस डेट तक। और josaa में भी ऐसे ही होता है, राउंड वन रहे या राउंड टू रहे। जैसे राउंड टू ही है तो देखा जाए कि हाँ भाई राउंड टू के पहले कितने बच्चे हमारे प्लेटफॉर्म पर अभी रजिस्टर्ड हैं, कितने ने चॉइस फिल किया हुआ, और उनका Choice filling के अकॉर्डिंग देखा जाएगा कि उनके रैंक के अकॉर्डिंग कौन सा बेस्ट चॉइस उसको मिल रहा है। तो वही सेम प्रोसेस यहाँ पर mock seat allocation में भी होता है। अब आपका डाउट ये आएगा, बहुत ही अच्छा डाउट, कि भैया जब ऐसा सेम ही प्रोसेस है josaa वाला ही mock seat allocation में, फिर तो इसका मतलब यही है कि जो मॉक में हमें सीट मिल गया वही josaa में भी मैक्सिमम चांस है कि वही सीट मुझे मिला हुआ रह जाएगा। तो जो आपने पहले बोला था कि मैंने ये देखा है कि एक्चुअल राउंड जब josaa का होता है तो सीट आपका जनरली अपग्रेड और हो जाता है और बढ़िया चॉइस आपको मिल जाता है जो मॉक में मिला था। फिर ऐसा कैसे हो सकता है जब दोनों में बिल्कुल सेम एल्गोरिथम है, जो मॉक में सीट दिखा रहा है मैक्सिमम चांस तो वही है कि josaa में भी हमें वही मिलेगा, अब यहाँ पर आप बात को समझिए, तो जैसे ही josaa का राउंड आपका शुरू होता है तो उसमें रजिस्ट्रेशन तो कई सारे बच्चे कर चुके होते हैं, पर उनमें से कई हज़ार बच्चे ड्रॉपर्स भी होते हैं। उनको पता होता है कि हमको ड्रॉप लेना अगले साल कहीं ना कहीं मन में रहता है, फिर भी देखने के लिए कि हाँ भाई क्या मिल रहा है नहीं मिल रहा है, या फिर एक बार एक्सपीरियंस के लिए सीखने के लिए वो Choice filling कर लेते हैं, रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं। तो रजिस्टर्ड कैंडिडेट में तो वो भी आ गए, पर उनको पता है कि उनको ड्रॉप लेना है आगे चल करके, तो वो बच्चे तो साइड हो जाएंगे, वो josaa के बीच में जा करके वो सीट वो अपना छोड़ देंगे, विड्रॉ कर लेंगे, या फिर सीट एक्सेप्टेंस फी नहीं पे करेंगे तो उनका सीट कैंसिल हो जाएगा। तो कई बच्चे ऐसे होते हैं जो बीच में खुद से छोड़ देते हैं सीट को। कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनका डॉक्यूमेंट अनफॉर्चुनेटली रिजेक्ट हो जाएगा, एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, जिससे सीट कैंसिल हो सकता है उनका। कई एक का और भी कुछ रीजन हो सकता है कि वो सीट एक्सेप्टेंस भी टाइम पे नहीं दे पाए, या फिर और भी कुछ इसी तरह का रीजन के साथ अनफॉर्चुनेटली क्या होगा, उनका सीट कैंसिल हो जाएगा, तो वो भी josaa से बाहर हो गए। और इसके बाद क्या होगा, कुछ बच्चे को ये लगेगा कि मेरे मनपसंद का कॉलेज या ब्रांच मुझे josaa counselling में नहीं मिल रहा है, तो वो हो गया। बिट्स के कॉलेज में कई लोग चले जाते हैं, जैक दिल्ली के थ्रू काउंसलिंग होता है उसमें लोग कुछ चले गए, डब्ल्यू बी जे हो गया, कॉमेड हो गया, तो अलग अलग और भी अच्छे अच्छे जगह कॉलेज है जहां पर लोग शिफ्ट कर जाएंगे, तो वो भी सीट आपका यहाँ से खाली हो जाएगा। तो आपको समझ में आ रहा होगा कि क्यों आपका सीट अपग्रेड हो जाता है josaa के राउंड में, कि पहले तो रजिस्ट्रेशन सारे बच्चे कर देते हैं, Choice filling सबको ही कर देता है, पर josaa का जैसे ही एक्चुअल राउंड शुरू होता है तो कई ऐसे बच्चे जिनका रैंक आपसे ऊपर रहेगा वो भी सीट को छोड़ते जाएंगे, अपना बाहर होते जाएंगे काउंसलिंग से, और जैसे ही वो अपना सीट छोड़ेंगे वो सीट वैकेंट हो जाएगा, तो उनके बाद वाले रैंक को वो सीट मिल जाएगा। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि josaa के mock allocation में और एक्चुअल राउंड जब होता है तो उसमें क्या क्या डिफरेंसेस है। और जिनका ये डाउट आ रहा था कि Round 1 का सीट दिखा रहा है या राउंड 6 का सीट दिखा रहा है, तो आप समझ सकते हैं। अगर बोला जाए तो ये Round 1 का ही सीट मेनली आप कह सकते हैं दिखा रहा है, क्योंकि Round 1 तक तो कोई बच्चा का सीट विड्रॉ करने का ऑप्शन है नहीं या सीट रिजेक्ट करने का। तो आप कह सकते हैं कि हाँ अभी जो दिखा रहा है Round 1 का आप समझ सकते हैं, पर हाँ जब एक्चुअल राउंड होगा तो मैंने बता दिया कि क्या क्या फैक्टर्स वहाँ पे मैटर करता है और क्यों आपका सीट अपग्रेड हो सकता है। तो अगर आपका डाउट क्लियर हो गया तो प्यारा सा कमेंट कर दीजिए कि हाँ भैया इस चीज़ को लेकर के डाउट क्लियर हो गया है। और जो लोग नए हैं चैनल पे तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसे ही डाउट क्लियर होते रहता है हर चीज़ को लेकर के आपका। और जो लोग मेरे रेगुलर वीडियोस देख रहे हैं वो चीज़ ये समझ रहे हो कि जितना मैंने इन्फॉर्मेशन दे दिया है काउंसलिंग प्रोसेस ये सबको लेकर के, तो आप चाहें तो कल होकर के खुद का अपना चैनल भी खोल सकते हैं इस टॉपिक पे, बस याद रखिएगा हमको।
बचपन का प्यार मेरा भूल नहीं जाना रे।
अब फाइनली मैं काफ़ी काम का इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहूँगा आप सभी से। जैसे Choice filling का तो आपका 2 दिन में अब खत्म हो जाएगा, और जिनको लग रहा है कि उनका Choice filling अच्छे से नहीं हो पाया है या अभी भी वो कर नहीं पा रहे अच्छे से, तो उनके लिए काफ़ी बढ़िया सा ऐप है, CollegeTpoint app है। अगर सबसे बेहतरीन खूबी मैं इसका बोलूँ तो वो ये है कि सिंपल टू यूज और यूजर फ्रेंडली है। आप डाउनलोड करिएगा, बहुत ही कोई हैवी ऐप नहीं है, सिंपल सा ऐप है, आपको इजीली समझ में आ जाएगा कैसे कैसे क्या चीज़ें करनी है, और पूरा Choice filling का प्रोसेस एकदम सिंपल वे में आपका खत्म हो जाएगा। बस आपके पसंद का आपको अपना ब्रांच सेलेक्ट कर लेना है कि हाँ भाई कौन कौन से ब्रांच में आप जाना चाहते हैं, वो ब्रांचेज आप सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद आप आईआईटी के लिए एप्लीकेबल है तो आईआईटी भी कर लीजिए, नहीं तो एनआईटी और ट्रिपल आईटी आप सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद गवर्नमेंट वाला हो गया या फिर जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पे कॉलेज चलता है वो भी आप सेलेक्ट कर ले सकते हैं। उसके बाद फिर आप अप्लाई कर लीजिए, बस आपका काम खत्म।
जो भी चॉइस का वहाँ पर लिस्ट आ गया वो कट ऑफ वाइज जो आपका चॉइस का बेस्ट लिस्ट रहना चाहिए, जिसका हाई कट ऑफ रहेगा, ऑब्वियस बात है कि वो कॉलेज ऑप्शन आपका बेटर रह सकता है। तो कट ऑफ के डिक्रीजिंग ऑर्डर में पूरा लिस्ट आपका अपीयर हो जाएगा और आप चाहें तो उस लिस्ट में थोड़ा बहुत मॉडिफाई भी कर सकते हैं अपने हिसाब से। आपको लग रहा है कि नहीं भाई कट ऑफ वाइज तो ये भले हाई है लेकिन मेरा यहाँ जाने का ज़्यादा मन है, तो आप उसको नीचे से ऊपर कर दीजिए और फाइनली वही लिस्ट को आप सेव करके अपने पास रख सकते हैं ताकि सेम लिस्ट आप देख करके josaa के एक्चुअल वेबसाइट पर भी फिल कर सकें। तो अगर किसी भी बच्चे को Choice filling में प्रॉब्लम आ रहा है तो आप इस ऐप का हेल्प जरूर लीजिए, आपका पूरा प्रोसेस बिल्कुल सिंपल हो जाएगा। और इस Choice filling का फीचर अवेल करने के लिए आपको फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ पे करना पड़ेगा josaa के लिए, और अदर टाइप ऑफ counselling हो गया जैक दिल्ली, डब्ल्यू बी जे, ये सब के लिए आपका थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ चार्जेस है। इसके अलावा कुछ काफी काम का फीचर भी इस ऐप में जो सभी बच्चों के लिए है और वो बिल्कुल फ्री है। जैसे कॉलेज प्रिडिक्टर हो गया, आप अपने रैंक अकॉर्डिंग देख सकते हैं कि कितने नंबर ऑफ ऑप्शन आपको मिल रहे हैं। जितने भी कॉलेजेस हैं उसमें आपको अलग अलग ब्रांचेज जो भी मिल सकता है आपके रैंक के हिसाब से वो सारा वहाँ पे अपीयर हो जाएगा। साथ में आप उस कॉलेज का कुछ प्लेसमेंट डिटेल्स हो गया, सीट मैट्रिक्स हो गया, फीस वगैरह कितना लगता है, ये सब डिटेल भी आप वहीं पर चेक कर सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका लिंक दिया हुआ है, तो आप जाइए इस ऐप को डाउनलोड करिए, इसके अलग अलग फीचर को यूज करिए और फिर मुझे भी अपना रिव्यू बताइए। तो बस इतना ही आज की इस वीडियो में। I hope आपको वीडियो से कुछ बेनिफिट मिला होगा। अगर मिला है तो हम्बल रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।